हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज आपको दिखाते हैं ग्लास मिरर पैनलिंग कैसे करते हैं, उसमें क्या-क्या हमें रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कितना उसका एक्सपेंडिचर आता है, कॉस्ट क्या आती है उसकी और कितना टाइम लगता है। बात करते हैं वीडियो के अंदर, तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप जो ये वॉल देख रहे हैं इस पर हमें ग्लास मिरर की पैनलिंग करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एच डी एम आर की बारह एम एम की प्लाई को वॉल के ऊपर लगा लेना है। जो साइज़ आप वॉल का देख रहे हैं ये हमारा आठ बाई सात का साइज़ है। आठ फीट इसकी हाइट है और सात फीट इसकी विड्थ है। तो हमने आठ बाई चार की दो एच डी एम आर की प्लाई लाकर उसमें से कटिंग करके जो साइज़ हमारा वॉल का आ रहा है उसे बनाने के लिए रेडी है। जितने भी हमारे खांचे होते हैं वो हमें पहले से ही उसमें कट करके निकालने होते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने पहले छोटे वाला बोर्ड जो नीचे की तरफ आ रहा था उसे हमने कट करके निकाल लिया है और फिर बड़े वाले बोर्ड की मार्किंग करके उसे हम वहीं पर कट कर लेंगे। सात बाई चार की एक प्लाई हमने यहाँ पर जाम कर दी है। अब इसके ऊपर की दूसरी प्लाई हमें जो हमारी चौखट का हाइट है उस हाइट तक हमें उसे लगाना है। तो सबसे पहले हम इसे विड्थ में काट लेंगे सात फीट। काटने के बाद में फिर जो हाइट आएगी उसमें हम इसे काट कर लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने सेम हाइट में जो हमारी चौखट की हाइट है उस हाइट तक हमें डिज़ाइन लगाना था, तो हमने अपनी प्लान पैनलिंग भी एच डी एम आर की पैनलिंग उसी हाइट तक की है। और अब हम इसमें जो इसका इलेक्ट्रिक बोर्ड है उसका खांचा काट लेंगे। ये हमारा तीन एम एम की एम डी एफ है जो कि हमें फर्मे के लिए यूज़ करना होगा। फर्मा बनाने के लिए हमें तीन एम एम की एच डी एम आर की प्लाई या फिर एम डी एफ की प्लाई यूज़ कर सकते हैं। जो फर्मा होता है वो हमारा प्लांट में जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हमारा ग्लास का डिज़ाइन कट करके आएगा। तो हमने अपने फर्मे में भी दोनों की कटिंग कर ली है। आप देख सकते हैं एक कटिंग हमारी बड़े बोर्ड की है और दूसरी कटिंग हमारे छोटे वाले बोर्ड की हमने कर ली है फर्मे के अंदर भी। फर्मा बनाने के बाद फर्मे को अच्छे से एक बार चेक कर लेंगे कि हमारा साइज़ बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। एक फर्मा हमारा रेडी हो गया है। अब हमें इसका दूसरा ऊपर वाला फर्मा रेडी करना है। लगाकर देखने के बाद इसको हमने मार्किंग कर लिया है कि ऊपर का पीस अलग है और नीचे का पीस अलग है। तो अब हम इसमें मार्किंग करेंगे इसके बोर्ड की कटिंग की। तो हमने इनमें मार्किंग कर दी है नंबर वन पीस और नंबर टू पीस फ्रंट लिख कर। हमने फर्मे की हाइट और विड्थ को मेज़र करके ये अपनी ड्राइंग रेडी की है जो हमें डिज़ाइन बनाना है बर्फ़ी वाला। क्रॉस वाला डिज़ाइन हमें इसमें बनाना है। तो आप देख सकते हैं जो डिज़ाइन है हमारा वो हमने फर्मे के अकॉर्डिंग ड्राइंग में बना लिया है। अब हमने जो शीट थी ड्राइंग, जो शीट हमने ग्लास की मिरर की वो फर्मे के अकॉर्डिंग कट कर ली है।
दोनों शीट को फर्मा के अकॉर्डिंग कट करने के बाद जो हमने ड्राइंग है उसकी मार्किंग हम अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। मार्किंग करते हुए हमें परमानेंट मार्कर यूज़ करना है ताकि कोई भी निशान साफ़ ना हो, तो कटिंग उसी निशान पर हमें करनी है। तो उसके लिए हमें सारे के सारे मार्कर से डिज़ाइन बना लेना है। आप देख सकते हैं इसमें हमने सारी मार्किंग कर ली है। टोटल मार्किंग में पीस हमारे 98 पीस में मार्किंग हुई है। फ्रेंड्स, आप जो देख रहे हैं ये हमारी वेबलिंग मशीन है। इस पर हमारे पीस की वेबलिंग होती है, जो हमारी उसमें हम अपनी कमांड देकर कितने साइज़ की हमें वेबलिंग लेनी है, कितने एम एम की, वो हम उसके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। मार्किंग पूरी करने के बाद में हमें हर पीस पर उसका नंबर मेंशन कर देना है और एरो लगाना है कि इसका इसका जो फेस ऊपर को रहेगा, ताकि हमें बाद में पैनलिंग लगाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। आप देख सकते हैं जो हमारा जॉइंट वाले पीस हैं वो काफ़ी सारे पीस आ जाते हैं। तो हमें जितने भी हमारे जॉइंट के पीस हैं उन्हें पहले यहाँ से शीट में से कट कर लेना है, फिर उन्हें एक उनका पीस बनाकर उनका नंबर के अकॉर्डिंग पीस बनाकर उन्हें फ्रेश शीट पर रखकर मार्किंग करके वो पीस अलग से काट लेना है। तो कटिंग करने के लिए आप देख सकते हैं हमने जो भी मार्किंग की है उस पर डीजल ऑयल लगाकर उसकी हम अपना जो कलम होती है ग्लास की कटिंग करने की, उससे सारे पीस इजीली कट कर लेंगे। पहले हम सभी पीस को कट करेंगे, फिर उनको तोड़कर अलग कर लेंगे। सभी पीस को नंबर के अकॉर्डिंग ही रखना है। जो हमारे जॉइंट वाले पीसेस निकलेंगे उनको एक साथ एक उस उनका सीक्वेंस बनाकर उन्हें अलग उसमें रखकर तब कटिंग, कलम से कटिंग करने के बाद सभी पीस को अलग-अलग तोड़कर रख देंगे। और जो भी पीस हमारे, आप देख सकते हैं जैसे वीडियो में दिख रहा है कि हमने पहले पीस को कलम से काटा, फिर उन्हें तोड़कर अलग-अलग सबको अलग कर लिया। अब इसमें हमें जो इनकी मार्किंग है नंबर उनका फ्रंट से हटाकर बैक में एरो के साथ में डाल देना है, क्योंकि जब हमारी वेबलिंग के लिए जब पीस जाते हैं तो जो फ्रंट पर एरो और मार्किंग होती है वो हमारी वेबलिंग मशीन में जाने के बाद साफ़ हो जाती है। तो इसलिए हमें बैक पर नंबर डालना होता है ताकि हमें बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो लगाने में panelling को। तो आप देख सकते हैं हमने अपने सारे पीस को इजीली कट कर लिया है। कट करने के बाद इन्हें वेबलिंग के लिए मशीन पर भेज देंगे। ये हमारी वेबलिंग मशीन सामने है, इस पर हम अपनी वेबलिंग करा लेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारे सभी Mirror पीस रेडी हो गए हैं वेबलिंग होने के बाद। आप देख सकते हैं हमने इसमें हाफ इंचज़ की वेबलिंग कराई है। पैनलिंग ओपन करने के बाद हमें नंबर के अकॉर्डिंग सारे पीस रखने होंगे। तो सीक्वेंस से सबसे पहले हमें नंबर वन का पीस हमें अपने कॉर्नर में लगाना होगा, जो कि हम सिलिकॉन से लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं एक पीस हमने अभी सिलिकॉन की हेल्प से नंबर वन का पीस लेफ़्ट हैंड साइड का नीचे से वो हमने लगा दिया है। इसी तरह से हमने दो, तीन, चार, पाँच और आगे तक के पीस नीचे वाले हमने सभी सिलिकॉन से लगा दिए हैं। अब हमें इसके ऊपर के बीच के पीस जो स्क्वायर शेप में है वो हमें इनके सामने लगाने हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने अभी नीचे की दो लाइन कंप्लीट कर ली है। Mirror स्पेशल सिलिकॉन आती है जो कि मकोई कंपनी की, हम इसमें लगा सकते हैं। इतनी ज़्यादा सिलिकॉन भी हमें इसके पीछे नहीं लगानी होती ताकि वो बाद में प्रॉब्लम ना दे। तो हमें चारों साइड में लगा के और थोड़ा सा इसके सेंटर में लगा के इस पीस को एरो के साथ लगा देना है। नंबर के ऊपर जो एरो है वो हमेशा हमारा ऊपर की तरफ होना चाहिए ताकि हमारी Mirror की Mirror में जॉइंटिंग ना दिखाई दे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, नंबर के अकॉर्डिंग हम पीस लगा रहे हैं, उनका एरो ऊपर की तरफ है और उसमें सिलिकॉन लगाकर सभी पीस को नंबर के अकॉर्डिंग चिपका रहे हैं। सिलिकॉन हमारा 10 या 15 मिनट लेती है एक पीस को सेट होने में, तो आप आराम से इसे लगाकर छोड़ सकते हैं, ये गिरने का चांस भी नहीं होता है। ये पीस लगाने के बाद हमें रिक्वायरमेंट होती है अपने जो नेक्स्ट पीस है वो हमारे इलेक्ट्रिक बोर्ड के ऊपर आ रहे हैं, तो उसमें हमें इलेक्ट्रिक बोर्ड का निशान लेकर खांचा कट करना होता है। तो खांचा कट करने के लिए हमें इसमें ड्रिल मशीन में होल बिट बांधना होता है, जो हमने एट एम एम का बांधकर उसमें निशान लिया है। तो अब हम इसमें जैसे हमारा खांचा सी टाइप में है तो इसमें हम दो होल करेंगे और फिर जो शीशे काटने की कलम होती है उससे हमें सी टाइप में कटिंग कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक कटिंग हमने कर कर अपना ये पीस रेडी करके लगा दिया है। तो अब जो दूसरा पीस इसके ऊपर आएगा उस वो हमारा सी टाइप की कटिंग का होगा। तो हमने इसमें सी टाइप की कटिंग के लिए इसका निशान ले मार्किंग लेकर दो होल कर दिए हैं और आप देख सकते हैं कि इसमें भाई ने भाई ने काफ़ी सारे कलम से कट लगाए हैं ताकि हमारा खांचा ही कटे, कोई और पीस अलग से ना कट जाए। तो इसका बड़ा ध्यान रखना होता है जब हमें इसमें खांचा कट करना होता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने इसमें दो होल करके इसमें खांचे का कटिंग कर ली है। अब हमें ये बीच का पीस तोड़कर निकालना है खांचे का।
जो हमारा ग्रूव कटा है, खांचा कटने के बाद में हम उस पीस पर सिलिकॉन लगा के अच्छे से और नंबर के अकॉर्डिंग वहाँ पर लगा देंगे। आप देख सकते हैं लगने के बाद में ये हमारा बिल्कुल जो हमने कटिंग पहले की हुई थी उसी साइज़ में हमने इसे काटा है। अब इसमें हमारा इजीली इलेक्ट्रिक बोर्ड आ जाएगा। नंबर के अकॉर्डिंग एक एक पीस हम लगा लेंगे। और अब आता है हमारा दूसरे खांचा काटना, जो बड़े वाला बोर्ड है इलेक्ट्रिक, उसको खांचा काट कर उसके ऊपर हमें लगाना होता है। तो हमने कटिंग करने के बाद में उसके पीस लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं हमारी मोस्टली पैनलिंग रेडी हो गई है। अब कुछ ही पीस हमारे इसके बचे हुए हैं, वो भी हम नंबर के अकॉर्डिंग लगा लेंगे। अगर कुछ पीस हमारे प्रॉब्लम करते हैं तो हम उन्हें ग्राइंडर की हेल्प से घिस सकते, घिस कर लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स बात करते हैं हमारे इसमें Mirror के कलर कौन-कौन से आते हैं। तो कलर इसमें हमें इजीली काफ़ी सारे कलर मिल जाते हैं। Golden mirror, rose gold mirror, copper mirror, black mirror, brown mirror और काफ़ी सारे इसमें हमें कलर चॉइस मिल जाती है। तो जैसे कि हमने देखा है ये हमारा पीस थोड़ा सा टच हो रहा था wall पर, तो हम इसे हल्का सा ग्राइंडर लगाकर फ्री कर लेंगे और उसके बाद हम उसे लगाएंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका लगने के बाद। अब लास्ट पीस हमारा बचा है, वो हमारा हल्का सा ग्राइंडर के लिए जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा ये लास्ट पीस बचा हुआ है, इसे हम सिलिकॉन लगाकर लास्ट पीस भी अपना लगाकर इस panelling को कंप्लीट करते हैं। बात करते हैं इसकी कॉस्टिंग की, कितनी कॉस्टिंग हमारी इसके अंदर आ जाती है। तो फ्रेंड्स इसमें हमारी तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट की कॉस्टिंग आती है। अगर Mirror की बात की जाए तो हमारा जो Golden और Cooper mirror आता है, ये सब हमारे सौ रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाते हैं। और इनकी वेबलिंग की बात की जाए तो मशीन से वेबलिंग बीस रुपये रनिंग फीट का प्राइस मार्केट में चल रहा है। बाकी आप अपनी जो आपने प्लाई की panelling की है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी कॉस्ट निकाल सकते हैं कि कितना आपने कैसा डिज़ाइन बनवाना है। डिज़ाइन के अकॉर्डिंग उसमें आपकी वेबलिंग होगी। वेबलिंग का बीस रुपये स्क्वायर रनिंग फीट से आप उसकी कॉस्ट निकाल कर देख लेना। फाइनल व्यू आप देख सकते हैं कितना गज़ब का लुक आ रहा है इस wall का, कितना अच्छा लुक देता है ये। ये पिंक Mirror भी बोलते हैं हम इसे, अच्छा लगता है ये लगने के बाद wall पर। इसमें आप काफ़ी सारे डिज़ाइन अवेलेबल होते हैं, कुछ भी डिज़ाइन अपने तरीके से आप इसमें कटिंग कराकर वेबलिंग से बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमसे जुड़े रहें। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।